हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके साथ यूपी टेट के लिए ईवीएस का सेकंड चैप्टर शेयर करने वाली हूँ, जिसका नाम है उत्तरप्रदेश प्राकृतिक बनावट व रहन-सहन। बनावट के आधार पर उत्तरप्रदेश के प्राकृतिक भूभाग को तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला, बाबर एवं तराई का भाग, गंगा यमुना का मैदानी भाग, दक्षिण का पठारी भाग। ठीक है। नेक्स्ट आता है पर्वतीय भाग। इस भाग में बहुत ठंड होती है, जिसके कारण वनस्पति एवं जीव जंतु कम पाए जाते हैं। उत्तर की ओर हिमालय के ऊँचे भाग में बर्फ की ढकी चट्टानें हैं। ठीक है, उत्तर की ओर हिमालय के ऊँचे भाग में बर्फ की ढकी चट्टानें हैं। यह भाग उत्तराखंड है। ये जो भाग है ये उत्तराखंड है। उत्तराखंड पहले उत्तरप्रदेश का उत्तरी भाग था, पर अब यह एक अलग राज्य है। उत्तरप्रदेश की अधिकांश नदियाँ उत्तराखंड के इसी बर्फीले भाग से निकलती हैं। छोटी छोटी धाराएँ चलकर, मतलब आगे चलकर बड़ी नदियाँ बन जाती हैं, जैसे गंगा, यमुना, रामगंगा या गोमती, सरयू आदि। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे भाबर तराई का भाग। यह भाग कुछ उत्तराखंड में है और कुछ उत्तरप्रदेश में है। ये जो भाग है कुछ उत्तराखंड में और कुछ उत्तरप्रदेश में। हिमालय के पर्वतीय भाग से नीचे तथा मैदानी भाग से ऊपर भाबर का, भाबर तराई का भाग है। हिमालय के पर्वतीय भाग, हिमालय के पर्वतीय भाग से नीचे और मैदानी भाग से ऊपर, पर्वतीय भाग से तो नीचे और मैदानी भाग से ऊपर भाबर और तराई का भाग है। नीचे उतरने वाली नदियाँ गंगा, यमुना, रामगंगा, घाघरा आदि का बहाव इससे आकर धीमा हो जाता है और नदियाँ पहाड़ों से लाए रोड़े पत्थर में मिट्टी को उस भाग में जमा कर देती है। इस भाग को बाबर कहते हैं। जिस भाग में वो रोड़े पत्थर जमा करती है उस भाग को तो भाबर कहते हैं, तथा उसका जो नीचे का भाग होता है उसको तराई का भाग कहते हैं। तराई का भाग बाबर, सॉरी ये गलती हो गया, ये बाबर नहीं है भाबर होगा। भाबर वाले भाग से अधिक नीचा है।
यहाँ पर रोड़े पत्थर नहीं है। इस भाग में थोड़ी गहराई पर पानी निकल जाता है। यहाँ की हवा में नमी रहती है। नम या तर जलवायु, ये नाम नहीं होगा, नम होगा। नम या तर जलवायु के कारण इसे तराई का भाग कहते हैं। इसकी जो जलवायु होती है वो नम व तर होती है, थोड़ी नमी होती है इसकी हवा में। इस भाग का मौसम मैदानी व्यापारी भागों की तुलना में कम गर्म होता है। इसका जो मौसम है वो थोड़ा कम गर्म होता है। किसकी तुलना में? व्यापारी भागों की। तथा पहाड़ी भागों की तुलना में अधिक गर्म होता है और पहाड़ी भागों की तुलना में अधिक गर्म होता है। यहाँ मैदानी भाग से अधिक वर्षा होती है। यहाँ पर अधिक वर्षा होती है मैदानी भागों से। वर्षा अधिक होने के कारण भाबर तराई में काफ़ी घने वन होते हैं। ठीक है, वर्षा अधिक है इसलिए यहाँ पे जो है काफ़ी घने वन है। इसमें सॉरी ये शमशान नहीं है, शीशम है। शीशम, साहू व खेर के चौड़ी पत्ती वाले वृक्ष होते हैं। शीशम है ये। ठीक है, नेक्स्ट आता है बांस और वेद की झाड़ियाँ भी कहीं कहीं पाई जाती हैं। बांस और बेद की झाड़ियाँ भी कहीं कहीं पाई जाती हैं। इस बा सॉरी भाग में बाघ, तेंदुआ, जंगली सुअर, नीलगाय, हिरन आदि जानवर मिलते हैं। इस जो ये भाग है इसमें तेंदुआ, बाघ, जंगली सुअर, नीलगाय आदि जानवर मिलते हैं। वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा एवं विकास के लिए सरकार द्वारा दुधवा नेशनल पार्क स्थापित किया गया है। इसी भाग में दुधवा नेशनल पार्क स्थापित किया गया है। यह लखीमपुर खीरी एवं बहराइच जिले में फैला हुआ है। लखीमपुर खीरी और बहराइच जिले में दुधवा नेशनल पार्क कहाँ है? लखीमपुर खीरी और बहराइच जिले में फैला हुआ है। नेक्स्ट आता है इसमें इसके काम धंधे, मतलब इस क्षेत्र के काम धंधे क्या हैं। यहाँ पर अधिकतर सिंचाई नलकूप व नहरों से होती है। सॉरी ये नहरू नहीं होगा, नहरों से, नहरों, यहाँ पे नहर होगा, नहरों से होती है। यहाँ के लोग खेती करते हैं। यहाँ के जो लोग होते हैं वो खेती करते हैं या कागज़, फर्नीचर, चीनी उद्योग या दस्तकारी में लगे रहते हैं। या तो खेती करते हैं वो या कागज़, फर्नीचर, चीनी उद्योग या दस्तकारी में लगे रहते हैं। यहाँ गन्ना, गेहूँ तथा धान खूब पैदा होता है। कौन कौन सी फसल होती है यहाँ पे? गन्ना, गेहूँ, धान।
इस भाग में चीनी मिल है, इस भाग में चीनी मिलें हैं तथा तराई में बहुत सी चावल मिलें भी हैं। इस भाग में चीनी मिलें हैं और तराई में बहुत सी चावल मिलें भी हैं। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी और बहराइच आदि इस भाग के प्रमुख शहर हैं। कौन कौन से? लखीमपुर खीरी, पीलीभीत और बहराइच, ये तीनों शहर यहाँ के मेन शहर हैं। नेक्स्ट आता है यहाँ का रहन सहन। रहन सहन में है थारू और बक्सा लोग इस क्षेत्र में सबसे पुराने निवासी हैं। कौन कौन से? थारू और बक्सा लोग इस क्षेत्र में सबसे पुराने निवासी हैं। यहाँ पंजाब और पूर्वी बंगाल से लोग आकर बसे हैं। पंजाब और पूर्वी बंगाल से लोग आकर बसे हैं। इस क्षेत्र में कुमाऊनी, गढ़वाली, भोजपुरी, पंजाबी, बंगला बोली जाती हैं। ठीक है, कौन कौन सी भाषा बोली जाती है? कुमाऊनी, गढ़वाली, भोजपुरी, पंजाबी, बंगला, ये भाषाएँ यहाँ पे बोली जाती हैं। आशा है आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.